First December world AIDS day. तो दोस्तों 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। तो इसके बारे में हम लोग कुछ जानकारी को देखेंगे कि क्या है यह और इसके बारे में क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं कि विश्व एड्स दिवस यानी कि वर्ल्ड एड्स डे क्या है। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि एचआईवी संक्रमण के प्रसार के कारण होने वाली एड्स के बीमारी के बारे में जागरूकता बढ़ाने और एड्स से अपनी जान गंवाने वालों को याद करने के उद्देश्य से हर साल 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर एचआईवी वायरस के कारण से जो एड्स बीमारी होता है उसके बारे में लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ एड्स से जितने भी लोग अभी तक जान गंवाए हैं उन्हीं को याद करने के ही उद्देश्य से हर साल यानी कि एवरी ईयर को जो है 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस यानी कि वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है। अब इसको जो है मनाने की शुरुआत कब हुई, कैसे हुई, इसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर है कि इसे मनाने की शुरुआत जो है डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 1 दिसंबर 1988 यानी कि 1988 से किया गया था। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा सबसे पहले इसको किया गया था। फिर बाद में यूनाइटेड नेशंस के द्वारा 1997 से विश्व एड्स अभियान को शुरू किया गया। तो पहले यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 1988 से इसका शुरुआत हुआ है, फिर बाद में यूनाइटेड नेशंस के द्वारा यह 1997 से विश्व एड्स अभियान के रूप में शुरू किया गया है। उसके बाद में है कि थीम, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एग्जामों के लिए, तो थीम क्या है इस बार का? तो 2022 का जो थीम है वह है इक्वलाइज, इसी को हम लोग हिंदी में कहेंगे बराबर। तो इस वर्ष का जो थीम है 2022 का वह है इक्वलाइज यानी कि बराबर। और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब बात कर लेते हैं अब 2021 का थीम क्या था। तो 2021 का जो थीम था वह भी है आप लोगों का एंड इनइक्वालिटीज़ एंड एड्स। तो यह था इंग्लिश में एंड इनइक्वालिटीज़ एड एंड एड्स, असमानता को समाप्त कर एड्स का अंत। तो यह हिंदी में इसको हम लोग कहेंगे। तो आप लोगों को जो है 2022 वाला जो थीम है इक्वलाइज यानी कि बराबर, इसको याद रखना है। अब इसके बारे में हम लोग थोड़ी जानकारी को देखते हैं कि एड्स क्या है या कैसे किस प्रकार से होता है, उस चीज़ को भी देख लेते हैं। तो एड्स यह एक गंभीर बीमारी है जो एचआईवी वायरस के संक्रमण के कारण होती है। यह शरीर के प्रतिरक्षा प्रणाली को धीरे-धीरे खत्म कर देता है, जिससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। यह रोग किसी भी उम्र के लोगों को हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कि ये जो एड्स बीमारी है वह एचआईवी वायरस के कारण होती है। इसका संक्रमण के कारण से यह फैलती है तेज़ी से, और यह शरीर का जो है प्रतिरक्षात्मक प्रणाली यानी कि जिससे आपका शरीर को सिक्योरिटी मिलता है यानी कि सुरक्षा मिलता है, उसी चीज़ को यह खत्म कर देता है, ये जो एचआईवी वायरस है वह। और इससे क्या होता है कि इससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। और सबसे खास बात तो यह है कि यह किसी भी उम्र के लोगों को हो सकती है, यानी कि यह छोटे से लेकर के बड़ों को भी हो सकता है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि छोटों से लेकर के यह बड़ों को भी हो सकता है।
यहाँ पर जो है एड्स का जो है प्रतीक चिन्ह क्या है, तो यह है रेड रिबन करके है। तो आप लोग कभी-कभी देखे ही होंगे कहीं ना कहीं पर इस प्रकार का फोटो रहता है, लेकिन यह रेड कलर में होता है। तो इस प्रकार का जो है वो इसका चिन्ह होता है रेड रिबन। और दोस्तों इसका जो कारण क्या है इसको भी देख लेते हैं। तो एड्स किस प्रकार से कारण की अब किस प्रकार से होता है, तो इसका जो कारण है वह असुरक्षित यौन संबंध से होता है। साथ ही साथ पीड़ित व्यक्ति का खून किसी और को चढ़ाने से, एचआईवी पॉजिटिव महिला से उसके बच्चे में, एक बार इस्तेमाल की गई सुई को दोबारा उपयोग करने से, संक्रमित खून का प्रयोग करने से, तो इस प्रकार से यह एक दूसरे से फैलता है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि असुरक्षित यौन संबंध से यानी कि सेक्स के दौरान आप लोगों को अच्छी तरीके से प्रोटेक्शन के साथ में यूज कीजिएगा, तो आप लोग जो है असुरक्षित यौन संबंध से बच करके एड्स से बच सकते हैं। साथ ही साथ अगर कोई व्यक्ति एचआईवी से पीड़ित है तो उसका जो है खून किसी और को अगर चढ़ाते हैं तो इससे भी बढ़ने का, फैलने का खतरा है। अगर कोई महिला एचआईवी पॉजिटिव है तो उससे उसके बच्चे में भी यह फैलता है। साथ साथ में एक बार अगर कोई चीज़, कोई सुई जो है इस्तेमाल किया गया है, उसी सुई का अगर इस्तेमाल किसी दूसरे पर दोबारा करने से भी यह एड्स हो सकता है। और साथ ही साथ कोई भी व्यक्ति जो एड्स से पीड़ित है उसका जो है खून संक्रमित हो चुका है, उसका अगर आप प्रयोग करते हैं किसी दूसरों पर तो उससे भी यह फैल सकता है। साथ ही यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि इसका जो रोकथाम किस प्रकार से कर सकते हैं। तो इसका जो रोकथाम है, हमें इन्हीं चीज़ों को अगर ध्यानपूर्वक रखेंगे, अपनी जागरूकता बढ़ा करके इन सारी चीज़ों से हम लोग बचेंगे तो हम लोग इसका रोकथाम को कर सकते हैं, यानी कि इससे हम लोग बहुत हद तक बच सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो है पूर्ण रूप यानी कि फुल फॉर्म देख लेते हैं। यहाँ पर हम लोगों ने बहुत बार एचआईवी और फिर एड्स का उच्चारण किए हैं, यहाँ पे जिक्र किया है। तो उसको देखिए यहाँ पर एचआईवी क्या है, तो ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस होता है। ये एचआईवी का फुल फॉर्म, ये भी क्वेश्चन में पूछा था, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस होता है एचआईवी का फुल फॉर्म। साथ ही साथ एड्स का जो है क्या है, तो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, तो यह है एड्स का फुल फॉर्म। तो आप लोगों को ये दोनों चीज़ों को ध्यान रखना है। एचआईवी का होता है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस और एड्स का होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। तो ये दोनों चीज़ों को भी आप लोगों को याद रखना है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोगों ने देख लिया कि एड्स क्या है, इसका जो प्रतीक चिन्ह क्या है, साथ ही साथ में इसका जो थीम क्या था वो भी आप लोगों को इंपॉर्टेंट है, और क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जाता है, ये भी मैंने आप लोगों को बताया बता ही दिया। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि 1 दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे के रूप में पूरे विश्व में मनाया जाता है।